Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So dear students, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में कैसे लिखें, bsc me topper कैसे बने, बीएससी पास कैसे करें, bsc में सही लिखने का तरीका। जैसे कि आपको पता है, अभी आप जस्ट क्लास 12 पास करके bsc में गए हैं, सो आपको इसमें समझ नहीं आता किस तरह से हम बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में लिखें कि आपको अच्छा नंबर मिले और अच्छे परसेंटेज बने। बहुत सारे बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि लिखने का सही तरीका क्या होता है। जनरली जो बच्चे क्लास 12 से पास करके गए होते हैं उन्हें लगता है कि हम थोड़े से 4 लाइन में आंसर लिखेंगे और अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। ऐसा नहीं है। बीएससी यहाँ पे सबसे अलग है। अगर आप बीएससी में अच्छा नंबर पाने की चाहत रखते हैं तो आपको बीएससी में भी अलग लिखना होगा, तभी आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। सो चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि ये रहा आज बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में किस तरह से लिखा जाए या कैसे लिखा जाए जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। जब भी आप क्वेश्चन को लिखते हैं, जैसे कि अगर आपका कोई फैमिली से रिलेटेड क्वेश्चन है कि आप एस्टेरेसी फैमिली को बताइए, सबसे पहले यहाँ आप फैमिली एस्टेरेसी लिखेंगे। उसके बाद से यहाँ पे salient feature of the family, इस फैमिली का साइलेंट फीचर क्या है, यह लार्जेस्ट फैमिली है, स्मॉलेस्ट फैमिली है या क्या है एंजियोस्पर्म में, यहाँ पे इसको लिखना है। इसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको हैबिटेट के बारे में लिखना है, रूट के बारे में लिखना है, लीफ के बारे में लिखना है। इस तरह से आपको यहाँ पे इसको डिफाइन करना होगा। उसके बाद से एक एक करके आपको क्या करना है, उसके बाद से आपको disc floret, calyx, corolla, androecium, gynoecium, इस तरह से यहाँ पे आप इसको डिफाइन करेंगे। बट अगर कोई अदर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि difference between monocotyledon and dicotyledon, बहुत सारे बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको कितने लाइन में लिखें और क्या लिखें। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पेपर में लिखा हुआ है कि इन दोनों में क्या करना है आपको। जैसे कि आपको जो पेपर मिलेगा सेक्शन ए बी सी करके देगा, तो यहाँ पे आपको सेक्शन ए लिखना है और जो भी आप सेक्शन को सिलेक्ट करते हैं उसी के बेस पे आपको क्वेश्चन लिखना है। अदरवाइज़ यहाँ पे सेक्शन ए लिखे हैं तो सिर्फ सेक्शन ए के क्वेश्चन ही लिखिएगा पूरे लास्ट तक। उसके बाद से सेक्शन बी को कीजिएगा, then section C को कीजिएगा। अगर आप सेक्शन बी को लेते हैं तो सेक्शन बी को पहले कर लीजिएगा, उसके बाद से सेक्शन ए, सेक्शन सी, इस तरह से कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंस बताना है मोनोकॉटिलेडन एंड डाइकोटिलेडन में। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखिए किस तरह से लिखना है। ये रहा आपका यहाँ पे कॉपी। कॉपी में आपको स्केलिंग करना है, क्वेश्चन लिख लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे कैरेक्टर क्या दिया है, कैरेक्टर इन दोनों का क्या है और इन दोनों में उस बेस पे क्या क्या डिफरेंस है, अंतर है, वो लिखना है। जैसे यहाँ डाइकॉटिलेडन है, मोनोकॉटिलेडन है। अगर आप वस्कुलर बंडल्स को डिफाइन करते हैं कि यहाँ पे 2-6 प्रोटोजाइलम है। सो यहाँ पे उसी के बारे में बताना कि मोनोकॉटिलेडन में कितने यहाँ पे डिफरेंस है। जैसे कि यहाँ पे पिथ है, तो पिथ क्या होता है, जो आपका डाइकॉटिलेडन होता है यहाँ पे एब्सेंट होता है या स्मॉल होता है, लेकिन जो आपका मोनोकॉटिलेडन होता है यहाँ पे लार्ज एंड वेल डेवलप्ड होता है। इस तरह से आपको यहाँ पे डिफाइन करना, ये नहीं कि यहाँ पे प्रोटोजाइलम को डिफाइन करते हैं और यहाँ पे पिथ को। देखिए मैंने यहाँ पे सीरियल वाइज लिखा है vascular bundle, pericycle, cambium and pith. इसी के बेस पे हमने यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंसेस बताया हुआ है। अब चलिए देखते हैं कि अगर कोई अलग क्वेश्चन पूछता है तो उसको किस तरह से हम डिफाइन करेंगे। सो स्टूडेंट्स देखिए, अगर आपका क्वेश्चन पूछा जाए what is air pollution, what are major effects of air pollution on organism and ecosystem, अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आपको इसको किस तरह से जवाब देना या आंसर देना है वो इस टॉपिक में मैं आपको बता देती हूँ। देखिए सबसे पहले आप सेक्शन ए लिखेंगे, जो भी आपका सेक्शन है सेक्शन ए बी सी करके लिखेंगे और उसके बाद से यहाँ पे क्वेश्चन डिफाइन करेंगे। आप देख सकते हैं जो क्वेश्चन है यहाँ पे what is air pollution, सबसे पहले हमको यहाँ पे डिफाइन करना है पॉल्यूशन होता क्या है, उसके बाद से यहाँ पे एयर पॉल्यूशन को डिफाइन करना है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, ये रहा आपका यहाँ पे एक जनरल फीचर कि जो आपका पॉल्यूशन होता है वो होता क्या है। उसके बाद से एयर पॉल्यूशन के बारे में लिखे हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए ये पूरा आपका एयर पॉल्यूशन के बारे में ही है कि एयर पॉल्यूशन किस तरह से होता है, एयर पॉल्यूशन का इफेक्ट क्या होता है इन्वायरमेंट पे। Then इसके बाद से आपको बताना है cause of air pollution, means क्या क्या वजह है या क्या कारण है जिसकी वजह से एयर पॉल्यूशन होता है, या इसे सोर्स ऑफ एयर पॉल्यूशन भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पे industrial chimney wastage, thermal power station, automobile, domestic combustion, इनको क्या कर सकते हैं आप एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। इनको डिस्क्राइब करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो इस तरह से लॉन्ग क्वेश्चन आपका बन जाएगा। यहाँ पे इंडस्ट्रियल चिमनी क्या होते हैं, थर्मल पावर स्टेशन क्या होता है, ऑटोमोबाइल्स, डोमेस्टिक कंबसन किस तरह से होते हैं, इसको भी आप एक एक करके अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। इसके बाद से टाइप्स ऑफ एयर पॉल्यूटेंट्स और प्रिंसिपल एयर पॉल्यूटेंट्स, यहाँ पे आपको टाइप्स ऑफ एयर पॉल्यूटेंट्स के बारे में बताएं। देखिए यहाँ पे कार्बन कंपाउंड है, sulphur compound, nitrogen compound, metals, ozone, fluorocarbon, hydrocarbon, photochemical product, इस तरह से आप करके एक एक कार्बन कंपाउंड्स को आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं कि कार्बन कंपाउंड्स में कौन कौन से हैं जो कि आपके एयर पॉल्यूटेंट्स का वर्क करते हैं। ऐसे सल्फर कंपाउंड्स में कौन कौन से हैं, नाइट्रोजन कंपाउंड्स में कौन कौन से, इसको आप अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं।
Then next है effect of air pollutants on biological life, यानी कि एयर पॉल्यूटेंट्स का बायोलॉजिकल लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ता है, आपको यहाँ पे इसको भी बताना है। आपका इफेक्ट ऑफ CO2 है, इफेक्ट ऑफ CO है, effect of SO2, effect of H2S, effect of N2O, NO and NO2, effect of O3, effect of fluorocarbon metals. इस तरह से आपको यहाँ पे इन सबको भी डिफाइन करना होगा कि ये सब क्या होते हैं। इस तरह से आप जब इसे डिफाइन करेंगे तो एकदम अच्छे से आपका यहाँ पे नंबर 10 में 10 बन जाएगा आउट ऑफ 10 में। अगर इस तरह से आप लिखते हैं तब आपका 10 मार्क्स बन जाएगा। लेकिन अगर किस और तरीके से लिखते हैं, थोड़ा सा एक पेज में लिख के आप अगर हटा देते हैं तो यहाँ पे आपको 2 मार्क्स भी नहीं मिलेंगे। और अगर कोई आपका जैसे डायग्राम वाला क्वेश्चन है तो आप वहाँ पे जब आप डायग्राम बनाएंगे तो आपको आसानी से वहाँ पे फुल मार्क्स मिल जाएगा। इस पर एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बताएंगे कि आप अगर कोई डायग्राम बना देते हैं और उसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं करते हैं सो आपको वहाँ पे कितने मार्क्स मिलते हैं। लेकिन अगर इसको सुनिएगा ध्यान से, अगर आपको कोई क्वेश्चन दिया है diagrammatically show them and define it, अगर आप उसको डायग्राम बना के अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं, यानी कि डायग्राम बनाते हैं एक फ्लावर का और इसमें सेपल पेटल अगर ये सब शो कर देते हैं और इसको डिफाइन नहीं करते हैं, फिर भी वहाँ आपको हाफ नंबर आराम से मिल जाएगा। लेकिन अगर आप लिख के छोड़ देते हैं और डायग्राम नहीं बनाते हैं तो यहाँ आपको एक भी मार्क्स नहीं मिलेगा।